तो यहाँ पे हमारे सामने ये सवाल है, आंकड़ों के लिए माध्य के सापेक्ष माध्य विचलन यानी mean deviation about the mean ज्ञात कीजिए। तो ये हमारे पास आंकड़े हैं, यहाँ पे हमारे पास लड़कों की संख्या है और ऊंचाई है। तो ये हमें बता रहा है कि नौ लड़के पंचानवे से 105 सेंटीमीटर के बीच में हैं, तेरह लड़के 105 से 115 सेंटीमीटर के बीच में, 26 लड़के 115 से 125 के बीच में और ऐसे ही। अगर हम देखें ये जो लड़कों की संख्या है ये हमें बता रही है कि कितने लोग इस रेंज के अंदर है। तो ये जो लड़कों की संख्या है ये एक फ्रीक्वेंसी की तरह है, ये हमें बता रहा है कि कितने लड़के इस रेंज के अंदर है। तो ये हमारी पहली फ्रीक्वेंसी हो जाएगी। उसी तरीके से ये हमारी दूसरी रेंज के लिए दूसरी फ्रीक्वेंसी है कि कितने लड़के हमारी दूसरी रेंज में हैं। तो ये जो हमारी दूसरी लाइन के आंकड़े हैं ये हमारी फ्रीक्वेंसीज हैं, और ये जो पहली लाइन के आंकड़े हैं ये हमें बता रहा है कि वो आंकड़े हैं क्या, वो कितनी ऊंचाई है। तो ये हमें x की रेंज बता रहा है। तो हम इन आंकड़ों को कॉलम वाइज लिख लेते हैं ताकि हमें आसानी हो अपने फॉर्मूले का यूज़ करके मीन डेविएशन निकालने में। तो चलिए पहले इनको कॉलम में लिख लेते हैं। तो यहाँ पे पहले हमने ऊंचाइयाँ लिख ली हैं, अब हम इनकी फ्रीक्वेंसीज लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ऊंचाई और फ्रीक्वेंसी के बीच में एक कॉलम खाली छोड़ा हुआ है। ये इसलिए क्योंकि ये जो ऊंचाई का बीच का बिंदु होगा, मध्य बिंदु होगा, ये हमें बताएगा कि हमें x क्या लेना है। क्योंकि यहाँ पे एक रेंज है तो हमें इसके बीच का जो नंबर है, जो मध्य बिंदु है, उसी को x लेना होता है। तो 95 और 105 के बीच में हो जाएगा हमारा 100, 105 और 115 के बीच में 110, और इसी तरीके से हम आगे के नंबर लिख लेते हैं कुछ इस तरीके से। अब हमने सारा डेटा लिख लिया है, सारे आंकड़े लिख लिए हैं। तो अब हम अपने सवाल की तरफ चलते हैं। हमें निकालना है mean deviation about the mean. तो सबसे पहले हम मीन यानी माध्य निकाल लेते हैं। माध्य निकालने के लिए हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी कि टोटल कितने बच्चे हैं। तो जो टोटल बच्चे हैं उनको हम कैपिटल एन बोल देते हैं। ये हो जाएंगे फ्रीक्वेंसी के सारे आंकड़ों को जोड़ के जो हमें नंबर मिलेगा उसके बराबर। तो यहाँ पे 9 बच्चे हैं, 13 बच्चे हैं, 26 बच्चे हैं। तो इस तरीके से अगर मैं फ्रीक्वेंसी के सारे आंकड़े जोड़ दूँ तो मुझे टोटल बच्चों का नंबर मिल जाएगा। तो ये कितना आने वाला है, ये हमें मिलेगा, ये हो जाएगा हमारा 100 के बराबर। अब हमें n मिल गया है। तो मीन के लिए यानी माध्य के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है one by N into sum of X I F I, यानी कि हमें जो हाइट दी हुई है वो हाइट को हम गुना करेंगे लड़कों की संख्या से। तो यहाँ पे 100 इंटू नौ हमें मिल जाएगा 900। ये हमें बताएगा पहला नंबर जिसे हमें ऐड करना है। इसी तरीके से हम बाकी सारी रोज़ के लिए भी ये गुना करके यहाँ पे नंबर लिख देते हैं।
तो ये हमें मिल गए सारे एक्स एफ। अब हम इनको ऐड कर देते हैं ताकि हम माध्य निकाल पाए यानी मीन निकाल पाए। तो summation X I F I हो जाएगा हमारा। तो यहाँ पे हमने अपने सारे आंकड़े लिख दिए हैं इस कॉलम के, एक्स एफ कॉलम के। तो ये हमें मिल गए सारे आंकड़े। अब इनको ऐड करके हमें मीन मिल जाएगा यानी माध्य मिल जाएगा। अब इनको जोड़ने पे हमें मिल रहा है 12,530। इसको 100 से डिवाइड कर देंगे तो हमें मिलेगा 125.3। ये हमारा माध्य है यानी मीन है इन सारी हाइट्स का। हमने सारे बच्चों की सारी हाइट को यहाँ पे डाल दिया, इनको गुना कर करके, और फिर हमने इनका मीन निकाल लिया। अब इस मीन का हम यूज़ करेंगे माध्य विचलन निकालने के लिए यानी मीन डेविएशन निकालने के लिए। तो इसके लिए सबसे पहले हमें इस मीन को अपने सारे एक्स से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा यानी घटाना होगा। यानी कि अब हम निकालना चाहते हैं X I minus X bar. तो यहाँ पे हम हर आंकड़े के लिए ये करते हैं। तो हमारा एक्स बार यानी कि मीन यहाँ पे है 125.3, तो इसको हम 100 से माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 25.3। वैसे तो माइनस मिलता, पर क्योंकि हमें एब्सोल्यूट लेना है इसलिए हम सिर्फ प्लस वैल्यू ही लिखेंगे, यहाँ पे 25.3 लिखेंगे। फिर इसी तरीके से हमें मिलेगा, अब ये मिल गया तो मीन डेविएशन के लिए हमें इन सबको फ्रीक्वेंसी से गुना करना है। जैसे कि हमने इन आंकड़ों को x को गुना किया था, उसी तरीके से हम अब इस डेविएशन को भी f से गुना करेंगे। यानी हम निकालना चाहते हैं x I minus X bar into F I. ये हम निकालना चाहते हैं हर आंकड़े के लिए। तो देखते हैं ये हमें क्या देगा। तो इस तरीके से हमने हर आंकड़े के लिए ये निकाल लिया है। तो एक बार फिर से देखते हैं यहाँ पे हमने किया क्या है। हमने सबसे पहले अपने ऊंचाई को एक नंबर दिया। कैसे दिया? इसके मध्य बिंदु को लेके। तो यहाँ से हमें ऊंचाई के लिए एक नंबर मिल गया जिसे हमने कहा x। फिर हमने लिखा कि कितने बच्चे उस ऊंचाई के हैं। हमने ये माना कि 9 बच्चे 100 सेंटीमीटर के हैं, 13 बच्चे 110 के और इसी तरीके से। अब क्योंकि यहाँ पे 9 बच्चे 100 सेंटीमीटर के हैं तो इन दोनों को गुना करके हमें मिला 900। इसी तरीके से बाकियों को गुना करके हमें ये नंबर मिले और इनका टोटल करने पे हमें मिला 12,530। अब 12,530 हमें बता रहा है कि टोटल कितने सेंटीमीटर हैं सारे बच्चों को गुना करने के बाद। और बच्चे कितने थे? बच्चे थे टोटल 100। यहाँ पे हमने सारे बच्चों को ऐड किया तो हमें मिला था 100। तो इसीलिए हमारा जो मीन था, माध्य था, वो आया 125.3 सेंटीमीटर। तो ये हमारा माध्य है इन सारे बच्चों के लिए, माध्य हाइट है यानी माध्य ऊंचाई है। अब फिर हमें निकालना था विचलन यानी डेविएशन। तो हमने हर सेंटीमीटर के लिए निकाला कि कितना डेविएशन है 125.3 से। तो 100 का डेविएशन है 25.3, 110 का 15.3 और इसी तरीके से बाकियों के लिए भी।
अब क्योंकि 9 बच्चे हैं 25.3 डेविएशन वाले, इसलिए हमें इस डेविएशन को भी एफ से गुना करना है, यानी कि 9 से गुना करना है, इसलिए हमें मिला 227.7। इसी तरीके से 15.3 को 13 से गुना करने पे हमें ये नंबर मिला। अब इन सारे नंबरों को जब हम जोड़ेंगे तो हमें टोटल डेविएशन मिल जाएगी। अब इस टोटल डेविएशन को भी हमें अपने टोटल बच्चों से डिवाइड करना होगा, यानी 100 से डिवाइड करना होगा, ताकि हमें माध्य विचलन मिल सके। तो चलिए ये करते हैं। तो जो मीन डेविएशन होगा मीन के अबाउट, उसको हम कहेंगे वन बाई एन, ये है टोटल नंबर ऑफ बच्चे, और हम सारे अलग-अलग डेविएशंस को जोड़ देंगे यहाँ पे, जो कि हमने अभी-अभी निकाले थे। तो इनको जोड़ते, जोड़ के हम लिखते हैं यहाँ पे अपना टोटल कितना आएगा इन सबको जोड़ने पे 1128.8, इन सबको जोड़ने पे हमें ये मिलेगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 1128.8 सेंटीमीटर डिवाइडेड बाई 100, तो हमारा मीन डेविएशन हो जाएगा 11.288 सेंटीमीटर। तो ये हो जाएगा हमारा उत्तर। ये है हमारा mean deviation about the mean, यानी माध्य के सापेक्ष माध्य विचलन।